इस समय मार्केट में ढेर सारे शकरकंद आ रहे हैं। शकरकंद जिसे कहीं-कहीं सकला भी कहते हैं और इसे sweet potato कहते हैं। तो इसकी आज हम एक ऐसी रेसिपी बनाएंगे जो बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी होती है। आज हम इसकी पूरियाँ बनाने वाले हैं। बहुत ही सॉफ्ट बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। Welcome back to my kitchen. तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम 250 ग्राम्स शकरकंद ले लिए हैं। इसे मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसके बाद इसे हमें पका लेना है। तो इसे मैं कुकर में डाल रही हूँ और कुकर में रखकर इसमें हम पानी डालेंगे। तो एक गिलास जितना इसमें पानी डालना है, बहुत अधिक पानी नहीं लगेगा। तो एक गिलास इसमें मैं पानी डाल दूँगी और अब इसका ढक्कन लगा के इसे दो सीटी आने तक पका लेंगे। दो सीटी के बाद आप चेक भी कर सकते हैं, अगर नहीं पकाओ तो फिर से पका लीजिए। तो शकरकंद को ठंडा करके मैंने उसके छिलके हटा लिए हैं और अब इसके बाद एक पोटैटो मैशर की हेल्प से मैं इसे मैश कर लूँगी। आप इसे हाथों से भी कर सकते हैं। तो इसे अच्छी तरीके से मैश कर लेना है। तो देखिए बहुत अच्छे से ये फाइन मैश हो चुका है। अब इसके बाद इसमें हम कुछ और चीज़ें मिलाएंगे। तो यहाँ पर मैं मीठे के लिए गुड़ ले रही हूँ। आप चाहे तो इसकी जगह शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने गुड़ को इस तरीके से ग्रेट कर लिया है, जिससे इसे मिक्स होने में आसानी हो जाएगी। तो अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हाथों से कर सकते हैं आप या स्पून की सहायता से भी कर सकते हैं। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए लौंग और इलायची का पाउडर डालेंगे और इसके बाद इसमें हम मिक्स करेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। दो टीस्पून इसमें घी डालेंगे, जिससे मोयन से बहुत अच्छे से ये आटा इसका तैयार हो जाएगा। और अब इसमें हमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। ये जो नमी है इसमें पहले से ही गुड़ की और शकरकंद की, उसमें बहुत अच्छे से ये आटे का डो तैयार हो जाएगा। तो अच्छे से इसे मसलते हुए डो तैयार कर लेना है। देखिए डो तैयार हो चुका है, एकदम सॉफ्ट डो है। अब इसकी हमें लोई बना लेनी है पूड़ी बनाने के लिए। तो अच्छे से इसे हाथों से मसलते हुए चिकनी आपको लोई तैयार कर लेनी है। इस तरीके से देखिए तैयार हो गई है। और अब हम इसे बेल लेंगे। तो बेलने के लिए आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा आटा भी लगा सकते हैं, सूखा आटा, और वैसे भी ये बेल जाता है। तो अब इसकी हम पूड़ी तैयार कर लेते हैं। तो आसानी से पूड़ी बन जाती है, इसकी कोई दिक्कत नहीं होती है। देख सकते हैं आप कितनी अच्छे से इसकी पूड़ी बन चुकी है। तो ऐसे ही और पूड़ियाँ बना लेंगे। तो मैं यहाँ पर और पूड़ी बनाकर तैयार कर ले रही हूँ। तो शकरकंद तो पौष्टिक होता ही है और इस तरह से बनाकर खाने में इसकी पूड़ियाँ बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही सॉफ्ट बनती है, मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। तो देखिए मैंने और पूड़ियाँ इस तरीके से बेल ली है। तेल गरम हो चुका है। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। इन पूरियों को भी हमें वैसे ही तलना है जैसे हम आटे की पूरियाँ तलते हैं। इन्हें लो फ्लेम पर तलने की कोई आवश्यकता नहीं होती है।
आराम से जैसे पूड़ियाँ हम तलते हैं उसी तरीके से इसे भी हमें फ्राई कर लेना है, तल लेना है। तो अब आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल चुकी है ये। इसे अब हम पलट के भी पका लेंगे दूसरे साइड से भी। तो इसे हम पलट लेते हैं और कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है पूरी का कलर। तो अब ये पक चुकी है, इसे हम तेल से निकाल लेंगे और इसे ऐसे ही बाकी सारी पूरियों को भी हम अब तल लेंगे। तो मैं अब नेक्स्ट पूरी भी डाल रही हूँ उसमें और इसी तरीके से मैं सारी पूरियाँ बना लूँगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आप एक बार इस पूरी को ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी लगती है और स्वादिष्ट के होने के साथ साथ ये पौष्टिक भी होती है, क्योंकि शकरकंद बहुत ही पौष्टिक होता है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर देखिए और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और अगर आप लोग इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो हमें और आगे वीडियो बनाने में और अच्छा महसूस होगा। तो हम आपके लिए ऐसे ही नई नई और रेसिपीज़ की वीडियो लेकर आएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट ये बनी है पूरी, बहुत सॉफ्ट बनती है और टेस्टी भी बहुत होती है। तो आप इसे ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.